किसान भाईयों नमस्कार कि मैं आपका डॉक्टर किस्टन चंद्रा कि इंजाइम की कड़ी में ही मैं आज आपको बताऊंगा कि गेनुवल फॉर्म में कैसे आपको इंजाइम बनाना है जो आपने देखा होगा जाइम बहुत सारे पांच किलो पैकेट में भिखते हैं वो सारा के सारे कैसे बने जाते हैं और उसके अलावब देखाऊगा कि तीन तरह के हमारे छोटे-छोटे पीबल आते हैं मतलब यह जो हम लोग गेनुरल ब अब दूसरा एक हमारा आता है जो कि छोटे-छोटे डाने होते हैं दाने गोल नहीं होते हैं देडे मेरे होते हैं वह फ़ते हैं जिनको हम रोस्टेड गरिंव बनाया और बनाने के बाद आप इसको आपने भटी में गरम कर दिया तो तो वाटर होल्डिंग पानी डालेंगे ज्यादा सोखेगा अब तीसरा आता है जो गैनुल फॉर में गोल विल्कुल चमकदार दिया था वह हमारा आता है चाइना से और उसमें केमिकल बढ़ा हुआ उसमें यूरिया के दूसरे फां में पडा हुआ है हम आइड उसको बोलते हैं और कुछ जो जानवरों को भी हम देते हैं तो यह हमारा रेडिमेट बनके आता है नोकि 40 उपैए कि लोग आता है उसके लोग कि यूज़ करते है तो यह तीन के लिए अब यह होता है कि हमारे लिए क्या हैं मैं जो बताऊंगा तो आप देशी उसको देशी बनाएए देशी बनाने क्या तरीका है जो हमारे गाउं में तलाव होते हैं उसके इंदर की मिट्टी होती है चिकनी मिट्टी उसी से गर्णलम ला लिए अब कैसे बनाए एक चलनी लेजिए बड़ी सी थोड़े मोटा अपधिर आप दूसरा है इक देशी तरीका है यह मेट्टी मिट्टी लेए या पहीं से भी क्तव कशister ङ्मोटो जो भी आपको मिलती है यह लेले हम चिकनी मिट्टी लेले लेदेगा बना दी झाल कंचे मेरे घिलती है झाल बना और यह बनी बनलोड़ें आपका पर कि इसको बोलते हैं केरियर मेटरियल इससे ही हमारा बनता है गैन्युवल फॉर्म में आपका जाइम कैसे बना है अगर आपको सस्ते मिल ला मालिये 20 किलो मिल ला है बल्क में मार्केट वाइसे लोग बेच रहें 5-500 रुपई-100 रुपई अलग बेच रहें कि सब्सक्राइब सब्सक्राइब लाने के बाद उन्होंने पानी मिला और गोला यह आपने छे रुपई-7 रुपई किलो आपका मिला यह गैनुल इसको पर स्प्रेय कर दिया कुछ नहीं है खाली एक सेड़ उसी में सब्सक्राइब कर दिया और उसको पैक कर दिया वह आपका बन गया पैसा लगा के थोड़ा सा महेंगा बेचने करना सीवीड पाउडर ले लिया उसके साथ में उन्होंने जो आपका प्रोटीन है जो हाईडोलीटस से प्रोटीन मिलता है जो समाने बताया 20 रुपई किलो से लेके 20 लिटर से लेके चार्ट लिटर जो की कॉर्ण और आपका य और आपका फॉलिक एसिट जो मैंने बताया था वही सलूसन जो आपका लिक्विड बना वह पूरा सलूसन समझ लिए उसको मिला देते हैं तो थोड़ा कॉसली रहता है उसको इसको पर इस प्रेय करेंगे तो यह दिरे-दिरे अब्सॉर्ब कर लेगा तो जो आपका अच्छा जिस रेट में आप आपको तुम लगता है कि सस्ता जो है अच्छा लेकिन सस्ता वाले में कम है महेंगे वाले में थोड़ा नूटिन जादा है लेकिन अराम से सभी लोग बेच रहे हैं और एक्सपर्ट बनाने वाले हैं घर-घर में बनना है आप जाए तो देखें जितने इसे की वाल्टा देता है तकि लालच में यृट है तो फॉड़ासा भरब देगा और फायदा ने होगा जमीन के फायदा ने भी जमीन बदल ने या कुछ आपके वह फ्रूटिन वे वह रहे घर एक तो प्रूड़ाव बन गया इसको आप बना सकते हैं अब दूसरा बनाने का क्या है कि आप इसको जो भी है इसको सारे के सारे जुन मैंने चित इस टॉशा करें एक उसको बनाया और इस kg पроде को ऑनल नहीं कौ इस ऐन रहाया वहाँ को इस니다 जब इस्प्रेय करेंगे तो आपका जाना अगर तो तो नहीं है तो 5 परसंट अब्सूर्ब करता है तो वह आपका जो बन गया यह आपका गैनल फार्म उसको बोलें गया लेकिन बैक्टरिया दिन सर्वाइब ने को मर जाएगा कुछ दिन तक चलेगा उसके बाद मर जाता तो इसको जब बना लेता है तो तीन मेने के अंदर अंदर आप यूज करते हैं तो आपको पूरा जाएगा लेकिन बैक्टरिया वाला यह नहीं आएगा तो यह आपका इसमें बैक्टरिया लोग बताते कि हमने अस्पेक्टरिया क कोई भी बैक्टरिया किसी भी फार्म में डालें तीन महिने से उपर नहीं चलता है एक महिना बिल्कुल सही रहेगा दो मैंने कम हो जाएगा तीन मेने बिल्कुल कम रहे गए नहीं कोई कितना भी क्लेम कर रहा हो आप लाके प्रोड़क्ट हमें दिखा दिए मैं आपको दि इसलिए पहले से ही ना कुछ ऐसा बैक्टरिया है जो कि नुकसान दे है गलती से पै्थरजन उसके अंदर आगया तो आपके फसल को नुकसां करता है तो यह जो है जो लोग करते हैं अब सपोर्ड करते हैं कि आप यह कैमिकल के साथ इसको मिला लिए वेज्टिकमपोज़ कि उस प्रोड़क्त के अंदर कौन सी चीज है कौन सा जिवाड़ू है जो कि जाके कही नुकसान कर तो आप करेंगे को जो एक्सपर्ट आपको पढ़ा लिखा आधा पढ़ा लिखा जो आपको जो राय दे रहा है उसकी दाय ले और जब कुछ नुकसान हो प्रावला में उसक जंदा चलान लेगे या अपना किसी कमिशन को एड़ने के लिए उसको कोई लेना देना नहीं इसलिए आप जब भी करें अपना प्योर ऐसे यूज करें और मैंने पहले बताया कि यह सब चीजे बनाने के लिए यूज करने कि लिए लेकिन प्रोड़क्शन जो बढ़ाना ह उसके साथ आपका जो स्मेटे करके आप जब खेती करते हैं और जूदिकंपोस करते हैं हर्च है मटकेर बैस मीठे होता है लालासा होती है कि हाँ जाने क्या है और कोई थोड़ा पढ़ा लिखा तो आप उसी में लट्टू याते बिल्कुल इसमें आई आप अपना जो सिस्टम कर रहा है वही करें यह आपको अगर पैसा आपके पास है तो आप बना लीजिए वनना मैं आपको सजेस्टन नहीं करता कि यह बना के इन चीजों भसें आप नेचरल चीज पर जाएए जैसे हम लोग प्रकरति खेती बोलते हैं प्रकरति खेती क्या नेचरल चीज सब कुछ करना तो यह वही खेती जो आप होगे है वही फाइदे मंद है और नेचरल तरके जाई भली अगर केमिकल फार्मिंग कर रहे हैं आप केमिकल जो रिकमेंडेट उसको पचास परसंट यूज करिए लेकिन बायों भी यूज करिए आपका मैंने बताया आपको वेस्ट डिकंपोजर सब कुछ यूज करिए फ कोई भी फसल आप अच्छी नहीं ले पाएंगे क्योंकि वेस्ट डिकंपोजर यह साब के पास हतियार है ब्रमास्त है जो कि आपके हर नुट्रिशन को अवलूल कराता है जो आपके पड़ा हुआ है जो आपने डाला जो आपने प्लांट में दिया उसको अप्टेक बढ़ इसके अंदर खाली मतलब आप जो लिक्विड बना उसमें आप कॉटन लगा दीजिए और यह बनाया यूज कर रहे हैं एक साल दो साल तीन साल तो कोई प्रावलम नहीं आती और आपको थोड़ा बहुत जुरूर मिलेगा हाँ यह अच्छा है जो केशन गादिन करते हैं ज इसके पढ़ना में मैं बीच बीच में आपको फोटो भी डाला हूं कितने सुंदर तरीके से लोगों ने किशन गार्ण कर लिया अब क्या चीज नहीं हो अभी कुछ जाला इस्टैवेरी बीसी में मैंगो तो इतना बढ़ियां कि लगता कि कहां से आरा बाहर उसमें जो एक्सेस केमिकल मैं केमिकल को नुक्सान मों नहीं कहता हूं लेकिंग एक्सेस केमिकल जो यूज दालने उसका नुक्सान है उसको आप रोके और नेच्रल तरीके से ग्यों बनाएं और उसको यूज करें धन्यवाद